एक्सलेंसीज हमारे करीबी सहयोग को और व्यपक बनाने के लिए मैं कुछ सुझाव आपके सामने रखना चाहूंगा पहला है स्पेस के ख्षेत्र में सहयोग हम ब्रिक्स सैट्रिलाइट कॉंस्टिलेशन पर पहले से काम कर रहे हैं एक कदम आगे बढ़ाती हुए हम ब्रिक स्पेस एक्स्प्लोरेशन कॉंसोरियम बनाने पर विचार कर सकते हैं इसके अंतरगत हम स्पेस रिसर्च वेधर मॉनिटरिंग जैसे जेट खेत्रों में ग्लोबल गुड के लिए काम कर सकते हैं मेरा दूसरा सुझाव है शिक्षा स्किल डेवलप्मेंट और टेक्नोलोजी में सैयोग कि ब्रिक्स को एक फ्यूचर रेडी और रेशन बनाने के लिए हमें अपनी सुसाइटीज को फ्यूचर रेडी बनाना होगा कि इसमें टेक्नोलोजी की एहम भूमिक रहेगी भारत में हमने दूर सुदूर तथा ग्रामिन छेत्रों के बच्चों और उनके तक शिक्षा पहुचाने के लिए दिख्षा याने डिजिटल इंफ्रसेक्टर फर नॉलेज शेरिंग प्लेटफॉर्म बनाया है साथी स्कूल के विद्यार्थों के बीच इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए हमने देश भर में दस हजार अटल टिंकरिंग लेप्स बनाये हैं भासा समंधी बादाओं को हटाने के लिए भारत में AI बेस लेंग्वेज प्लेटफॉर्म भाश्विन का इस्तिमाल किया जा रहा है कि वेक्सिनेशन के लिए कोविन प्लेटफॉर्म बनाया गया है डिजिटरल पब्लिक इंफ्रसेक्टर यानि इंडिया स्ट्रेक के माध्यम से पब्लिक सर्विस डिलिवरी को रिवलुशनराइज किया जा रहा है विवितता भारत के एक बहुत बड़ी ताकत है भारत में किसी समस्या का हल इस विवितता की कसोटी से निकल कर आता है इसलिए यह solutions विश्व के किसी भी कौने में आसानी से लागू हो सकते हैं इस संदर पे भारत में विक्षित इन सभी platforms को Brics Partners के साथ साजा करने में हमें खुशी होगी मेरा तूसरा सुझाव है कि एक दूसरे की ताकतों की पहचान करने के लिए हम मिलकर स्कील मेपिंग पर कर सकते हैं इसके माद्यम से हम विकास यात्रा में एक दूसरे के पूरक बन सकते हैं मेरा चौता सुझाव है Big Cats के सबंद में Brics के पांचों देशों में बड़ी संख्या में विभीन प्रजातियों के Big Cats पाए जाते हैं International Big Cat Alliance के अंतरगत हम इनके समरक्षन के लिए साजह प्रयास कर सकते हैं मेरा पांचवा सुझाव है traditional medicine को लेकर हम सभी देशों में traditional medicine का ecosystem है क्या हम मिलकर traditional medicine की repository बना सकते हैं क्या हुआ है